हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं हमेशा की तरह कुछ ऐसे नए टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ जिससे कि आपकी सारी मुसीबतें दूर होने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारी पहली टिप है कपड़ों के लिए, क्योंकि कपड़े हम इतने ज़्यादा खरीदते हैं कि कपड़े रखने की जगह नहीं बचती है। तो इसी के लिए एक बहुत ही बढ़िया हमारे पास जुगाड़ है। तो यहाँ पे हमें देखिए क्या करना है, sari की पहले तो शुरू में जैसे हम फोल्डिंग करते वैसे कर लीजिए। उसके बाद देखिए इसके जो किनारे हैं एक साइड के वो अंदर की तरफ दबाने हैं और ये जो दोनों किनारे बाजू वाले वो एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से लेके आने हैं। आप देख पा रहे होंगे इसकी हम ना बिल्कुल छोटी या बड़ी भी फोल्डिंग रख सकते हैं। तो इसे करना बहुत ही आसान है। इस तरीके से हम और एक बार इसे फोल्ड करेंगे और जो दूसरे किनारे बचते हैं ना वो देखिए कैसे गायब हो जाते हैं, क्योंकि ना इसमें हमने एक रेडी किया है पॉकेट जो कि बिल्कुल सीक्रेट है। इसमें हम blouse रख सकते हैं, पेटीकोट रख सकते हैं, मतलब अलग अलग चीज़ें ढूंढने की ज़रूरत भी नहीं है, एक ही साथ सब चीज़ें रहेंगी। साथ ही में हमारा अलमीरा भी बहुत ही बढ़िया सेट रहेगा। इससे क्या होता है ना, घर भी ऑर्गेनाइज रहता है और साथ ही में कुछ अलग आपको खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो देखिए ये पॉकेट जो है ना कितना बढ़िया बना है। इसी के अंदर मैंने अच्छे से sari को डाल दिया है। तो ये जो फोल्डिंग है ना बिल्कुल भी नहीं निकलती है। इससे आप करके रखोगे ना तो आपके बहुत सारे कपड़े एक ही जगह पे, मतलब बहुत कम जगह पे रहने वाले हैं। ड्रेस की या फिर जैसे पैंट की भी आप इस तरीके से फोल्डिंग कर सकते हो, है ना कितना आसान तरीका। जो काम आपका घंटों लगने वाला था एक तो समेटने में पूरा या फिर इसे फोल्ड करने में, वो आपका चुटकियों में होने वाला है। और हमारी नेक्स्ट टिप है घी के लिए। अक्सर हम घर में घी तो बनाती है, पर कई बार क्या होता है ना घी में थोड़ी सी स्मेल आने लगती है, क्योंकि सात आठ दिन का हम जो मलाई रखते हैं ना उसकी वजह से दिक्कत होती है कभी कभार। तो देखिए इतना महंगा घी है, इतनी मेहनत से हमने बनाया तो फेंकेंगे तो नहीं, अगर टेस्ट खाने में अच्छा नहीं आएगा तो खा भी नहीं पाएंगे। इसके लिए हमें क्या करना है ना, इसको बिल्कुल भी बिगड़ने नहीं देना है। आप क्या कीजिए, इस तरीके से जब भी हम घी को अच्छे से गैस के ऊपर रखते हैं बनाने के लिए, तो उस टाइम हमें क्या करना है, हमारे घर की जो तुलसी होती है उसके पत्ते ले लेने हैं। चार पांच पत्ते लीजिए और पानी से साफ कर लीजिए, उसके बाद इसमें डाल दीजिए। अगर आपका घी खराब नहीं भी लग रहा है तो भी आप इस तरीके से तुलसी के पत्ते हर बार घी बनाते वक्त डालोगे ना तो आपका घी की जो खुशबू है वो बहुत ही बढ़िया आती है, साथ ही में टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। ज़रूर ट्राई करें। देखिए इस तरीके से मैंने पत्तों को डाल दिया है। अब हमें इसे अच्छे से पकने देना है। उसके बाद आप देखोगे तुलसी के पत्तों का कमाल। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है newspaper के लिए। अक्सर हमारे घर में जो newspaper होता है उसे हम ज़्यादातर कुछ चीज़ें रखने के लिए यूज़ करते हैं, पर आज हम इसका थोड़ा सा हटके यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा पेपर लिया है और इसे हमें कट करना है छोटे छोटे टुकड़ों में, ज़्यादा छोटा नहीं, आपके हिसाब से आप छोटा बड़ा इसे रख सकते हो। और देखिए क्लीनिंग करना तो बहुत कॉमन सी बात है पेपर से, पर कुछ अलग तरीके से इसकी जो हम क्लीनिंग के लिए या फिर घर की और चीज़ों के लिए यूज़ करेंगे ना, उससे हमारी सबसे बड़ी परेशानी दूर हो सकती है। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से पेपर को कट कर लिया है। अब हमें इसे रखना है फ्रीज़र के अंदर। जी हाँ, आपने सही सुना, इसे हमें रखना है फ्रीज़र के अंदर।
इसे बस हमें पाँच से दस मिनट के लिए रखना है। पाँच से दस मिनट बाद आप देखोगे ये जो हमारा पेपर है ना, थोड़ा सा ठंडा और थोड़ा सा गीला हो जाता है, जिससे कि हम इससे बहुत ही अच्छे से यूज़ कर पाते हैं। देखिए इस तरीके से ये पेपर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो चलिए इसका यूज़ हमें कहाँ करना है वो देख लेते हैं, क्योंकि देखिए कई बार क्या होता है ना, घर में कुछ ऐसी जगह होती है जहाँ पे क्लीनिंग करना बहुत ज़्यादा टाइम की बर्बादी हो जाती है। तो वहाँ पे आप अगर ये पेपर यूज़ करते हो ना तो आपका ये काम चुटकियों में होने वाला है। जैसे कि हमारे घर के जो शीशे होते हैं, आपने देखा होगा अक्सर इन पे सफ़ेद निशान आ जाते हैं। तो आप सोच रहे होंगे इसे तो हम ऐसे भी क्लीन कर सकते हैं पानी में डुबो के, इसे फ्रीजर में रखने की क्या ही ज़रूरत है। इसका जो आप फ़ायदा देखोगे ना, तो जब हम इसे पानी से गीला करते हैं तो आप देखोगे आपके जो शीशे हैं उसके बाद में ना सूखने के बाद सफ़ेद से निशान पड़ जाते हैं। अगर सफ़ेद निशान नहीं भी पड़ते तो आपको ना बहुत बार उसके ऊपर घिसना पड़ता है, सुखाना पड़ता है शीशे को, तभी जाके ये पूरा अच्छे से क्लीन होता है। पर यहाँ पे आप देख सकते हो हमने इसे फ्रीजर के अंदर रखा है, तो बिल्कुल भी आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। एक दो बार घुमा लीजिए और आपका जो शीशा है वो अच्छे से क्लीन हो जाएगा। तो यहाँ पे भी मैंने जो विंडो के मेरे शीशे थे ना उसे भी क्लीन करना स्टार्ट किया है। तो आप देख पा रहे होंगे बाहर की जो साइड है उसे भी मैं क्लीन करने वाली हूँ, तभी जाके ये अच्छे से चमकने लगेंगे। पर एक साइड का तो आप देख पा रहे होंगे जो सफ़ेद निशान जो होते हैं ना वो बिल्कुल चुटकियों में निकलते हैं और ज़्यादा ये गीला भी नहीं होता है, इसलिए पानी का दाग भी नहीं पड़ता है। ज़रूर ट्राई करें, इस तरीके से आपका घंटों का काम मिनटों में होगा। और ये हो गया हमारा kabad se jugad. तो यहाँ पे मैंने ना थोड़ा सा तो इसे अभी क्लीन कर लिया था। अब देखिए क्या होता है ना, जैसे अभी कभी कभार बारिश आ रही है, जो पीछे की साइड होती है उसमें थोड़ी बहुत धूल लगी होती है, तो बारिश की वजह से ना वहाँ पे एक निशान हो जाते हैं, मिट्टी सी जम जाती है, तो, तो उसे भी हम बहुत ही आराम से इसे क्लीन कर सकते हैं। तो newspaper को फ्रिज में रखिए और यूज़ कीजिए तो आपका सारा काम चुटकियों में हो जाएगा। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है पूरी बनाने को लेके। देखिए पूरी खाना तो सबको पसंद है, पर ऑयली खाना हम नहीं पसंद करते, इसलिए इसको थोड़ा सा टाल देते हैं, नहीं बनाते हैं। पर कैसा रहेगा आपकी पूरी अगर कम तेल में बने या फिर बिल्कुल ना के बराबर आपका तेल लगे। तो देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पे ना तेल भी कम लगने वाला है। दूसरी चीज़ है, कहीं आप बाहर जा रहे हो, घर में आपको खाना बनाने वाला कोई नहीं है, जैसे जेंट्स लोग होते हैं उन्हें बनाने में दिक्कत आती है, या कभी कभार जैसे सुबह सुबह इमरजेंसी के टाइम आपको रोटियां या फिर पूरियां बेलने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ऐसा कुछ जुगाड़ हम करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए हमें क्या करना है, जब भी हम रोटियां बनाते हैं उसके बाद जो गर्म तवा बचता है ना उसके ऊपर इस तरीके से पूरियों को बेल के डाल देना है। इसे बेलने की भी मैंने एक ट्रिक बताई थी जिससे कि आपको ना चकला बेलन की जरूरत ही नहीं पड़ने वाली है। तो वो वीडियो अगर नहीं देखा है तो जल्दी से चैनल पे जाके देखिए, बहुत ही आसान तरीके से हम पूरियों को बेल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए गरम तवे पे मैं इस तरीके से इसे ना थोड़ा सा अच्छे से सेक रही हूँ, जिससे कि इसका जो गीला आटा है ना पूरा सूख जाए। गैस बंद हो तो भी चलेगा, क्योंकि इतना गरम तवा जो होता है ना उस पर अच्छे से ये दोनों साइड से सिक जाती है। उसके बाद देखिए इसे हम फ्रोज़न पूरी की तरह भी रख सकते हैं, जैसे कि किसी डिब्बे में रख देना है और इसे फ्रीज़र के अंदर रख दीजिए डिब्बे में अच्छे से। तो आप देखोगे जब भी इसे खोलोगे ना और आधे घंटे पहले निकाल लीजिए। आधे घंटे बाद इसे आप जैसे फ्राई करना स्टार्ट करोगे, बहुत ही अच्छी हमारी पूरियाँ बन जाती है। ये तो हुआ इमरजेंसी के लिए, रोज़ रोज़ तो इस तरीके से हम पूरियाँ नहीं खाएंगे, हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं है, पर कभी कभार ज़रूर ये हमारी काम आने वाली है। और दूसरी चीज़ ऐसी है कि देखिए, अगर आप कम ऑयल में कोई चीज़ बनाना चाहते हो तो उसके लिए भी ये बहुत ही बढ़िया तरीका है। इस तरीके से जो आधी सेकी हुई पूरियाँ है उसे हमें डालना है ऑयल के अंदर। और यहाँ पे आप देख सकते हो कितने अच्छे से ये फूलती है, साथ ही में गैस भी कम लगता है और इसे ऑयल भी ज़्यादा नहीं लगता है, क्योंकि देखिए कुछ ही सेकंड में हमारी जो पूरी है अच्छे से फ्राई होके ऊपर आ जाती है और ऐसा नहीं कि बिल्कुल चिपक जाती है कुछ ऐसा। देखिए कितने बढ़िया तरीके से ये फूलती है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। एक तो आप इसे फ्रोज़न करके भी रख सकते हो या फिर आपको तुरंत बनाना है कम ऑयल में, तो इस तरीके से एक साइड में तवा रखिए और एक साइड में यहाँ पे ऑयल को रख दीजिए। तो आप थोड़ा सा सेकिए और यहाँ पे ऑयल में डाल दीजिए, तो बहुत ही बढ़िया आपकी अच्छी अच्छी पूरियाँ बन के रेडी हो जाएगी। तो ज़रूर ट्राई करें। देखिए कितना कमाल का आइडिया है ना, मतलब इमरजेंसी का भी जुगाड़ हो गया और पूरी खाने का भी हम मज़ा ले सकते हैं, वो भी ऑयल की चिंता किए बिना। ज़रूर ट्राई करें और ट्रिक पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि देखिए कई बार ऐसी कुछ चीज़ें होती है जिसे हम खाना तो चाहते हैं पर कुछ वजह से खा नहीं पाते हैं, तो उनके लिए तो ये बहुत ही बढ़िया ट्रिक रहने वाली है। और आपको सबसे ज़्यादा कौन सी टिप अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे यूजफुल वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। वीडियो देखने के लिए दिल से थैंक यू.